Hello everyone, welcome back to my channel viewers, कैसे हैं आप सुब लोग आईज, आज मैं आपके लिए evening reading लेके आई हूँ, आज की reading viewers हम देखने वाले हैं, क्या शाम आपके person की क्या feelings रही है, क्या situation रही है, क्या सोच रहे थे वो, उनकी true feelings को मिया जाने की कोशिश करेंगे, तो general reading होने वाली ध्यान रखेगा, जितना भी part viewers यहाँ पे आपसे resonate करें, उसे रख लेना जो आपसे resonate नहीं करता, उसे let go करिएगा, उसे समझ लीजे फिर वो किसी और के लिए बूला जा रहा है, ठीक है, reading viewers जनल होने वाली इस बात का हमेशा ध्यान रखिए, जितना भी आपसे मिलता है, उसे claim करिए, universe को gratitude, gratitude, thank you, जुरू बोल दीजेगा, reading को like कर लिजे, वीवर चनल को subscribe कर लिजे, अगर अभी तक नहीं किया है, तो, अगर आप personal link लेना चाहते हैं, वीवर तो उपर दिये, whatsapp नमबर पे, आप मुझे contact कर सकते हैं, वीवर, आप मेरे दूसरे चनल को subscribe कर लिजे, वहाँ पे आपको other than love relationship और marriage के लावा भी आपको अपनी life के बारे मादर कुछ जानना है, उसके लिए universe से guidance चाहिए, angel से guidance चाहिए, तो उसके लिए आप वहाँ पे देख सकते हैं, राशी prediction, daily prediction वहाँ पे upload होंगी, तो आप वह सब्सक्राइब कर लिजे, और फिलाल चलिए देखते हैं आपके person की अभी की current energy है, वो क्या है, okay, so we have prosperity, flight, okay, openings, okay, and bottom से मेरे पास है, archangel, michael, and soul satisfaction की energy है, यहाँ पे, ठीक है, कुछ टेरों से देख लेते हैं, क्या निकल के आता है, ऐसा लग रहा है, विवर्स की, सबसे पहले मैं आपको numbers बता दू, आपके लिए 25 number, 7 number, 2, और 5, यह number important हो सकते हैं, यह numbers कहीं न कहीं आपके हो सकता है, इन number में जो months आते हैं, आप उनसे अपने आपको correlate कर यह देखिए, यह date of birth के number हो सकते हैं, आपके person के, या आपके, या date of birth का, यह total हो सकते हैं, तो 9 number, 22 number, 4 number, यह कहीं न कहीं आप से बहुत ज़दा correlate कर रहे होंगे, 10, 3, 7, 37, इस तरह से आप देख सकते हैं, so मेरे पास है 10 of pentacle के energy यहां पे, इस of vent के energy निकल के आई है, okay, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius के energy है, 2 of vents, 5 of cups के energy हैं यहां पे, okay, cancer of scor, और पैसे के energy है, bottom से मेरे 7 of sword, okay, we have 10 of sword, 3 of pentacle, and knight of sword के energy है, okay, तो यह कुछ energy यहां पे निकल के आई है, चलिए, reading स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले, guys, मुझे यहां पे यह नजर आ रहा है कि आपके परसन, कि लाइफ में फिलाल जो फेस है, यह एक रिगरेट को दिखाता है, कि आज आपके परसन जै कि आपके साथ में ठीक नहीं किया, अब ऐसा क्यों मैं कह रही हूँ, तो यहां पर दो चीजे मुझे यहां पर फिलाल नजर आ रही है, एक, दो कंडिशन बनती हैं यहां पर, पहला कि आपके परसन हो सकते हैं, कि आपके साथ में चीटिंग की हो, धोका दिया हो, और वो इ उनको ऐसा लग़ा है, जिसे उनके लाइफ में से सब कुछ खतम हो गया है, चिन गया है, या फिर उनके खुशियां दूर हो गई है, जिस बीकॉज की उनको आपका ऐसा आसपेक्ट नजर आ रहा है, आपने उनके साथ में गलत किया है, ठीक है, तो यह दोनों ही तरह से हो स तूर और इस रिज्टे की तूरी जसे आपके परश्लाइ सो आप समझ रहे हो, आपके परसन आपको एक तैसे अपनी फैमली मान रहे है यहां पे, और उनको ऐसलिए जिसे कि वह उनको अंदर आना है आपकी लाइफ में, लेकिन समझ जैसे कि यहां पर हो सकता विवर्स कि आपको लगे कि यह कंडिशन मेरी है, मेरे पार्टनर की नहीं है तो इसलिए वाइसा वर्सा ही यहाँ पर समझना क्योंकि दोनों ही तरह के लोगों की मुझे यहाँ पर vibration मिल रही है इसलिए मैं आपसे बोल रही हूँ कि आपकी जो condition हो आपकी जो state हो आप उसमें जाईएगा ठीक है और दूसरी state में आपके अपने person को समझना आपके person फिलाल मुझे ऐसा नज़र आ रहा है जैसे कि वो आपकी life में आना चाहते है इस connection में आना चाहते है वो चाहते हैं कि यह connection उने मिल जाए उनको entry मिल जाए आपकी life में वो फिर से re-enter होना चाहते है तो यहाँ पर यह नज़र आ रहा है जिस्ट चाहते हैं कि एक beginning हो नई life में मतलब नई तरीके से सब चीज़े start हो आपकी विना जैसे वो रह नहीं पा रहे है ठीक है तो एक बेचेनी से यहाँ पर मैं आपके person की देख पा रही हूँ जो यहाँ पर आपके person को ही represent करती है कि वो वेचेन है वो कहीं नगई परिशान हो रहे है इस connection को खोके यह चीज़े तो यहाँ पर है ठीक है क्योंकि यहाँ पर यह 10 of sword के energy है जो आपके person को represent करती है कि आज आपके person 10 of sword में आ चुके है ठीक है उनको ऐसा लग रहा है जैसे कि वो आपसे दूर हो गए है और दूर होके उनकी life में ऐसे बहुत सारी चीज़ा है उनकी life में मतलब उनसे चीन ली गई है ठीक है इस तरह से मुझे ऐसा नज़रा रहा है या फिर वो चाहते हैं आपसे मिलना लेकिन दूर बहुत है आपके परसन इस समय फिलाल मुझे असा नज़रा रहा है जैसे कि लॉंग डिस्टेंस हो सकता है आप दोनों के बीच में काफी ज़ादा डिस्टेंस आ चुका है या तो रिलेशनशिप में डिस्टेंस आ चुका है यहाँ पर मिलने के अनर्जी गाईज यहाँ पर फ्लाइट वाला कार्ड भी रिप्रिजेंट करता है जैसे कि वो उनके दिल में इस समय फिलिंग्स ऐसी है कि वो आपको बता सके वो आपसे क्या फिल करते हैं वो इस समय आपसे बहुत जुड़े हुए है वो इस समय आपके बिलकुल इतने नजदीक हैं जैसे कि मतलग कोई दूरी नहीं हो आप दोनों के बीच में कुछ ऐसी चीज़े मुझे हैं आपे रिप्रिजेंट कर रहे हैं आपके परसन की आपके परसन मुझे इस कनेक्शन में खुशियां ढूंडते वे नज़र आ रहे हैं उनको ऐसा लग रहा है जैसे कि उनके लाइफ के जो खुशी है ना वो उनसे दूर हो गई है वो खुशियों को तलाश रहे हैं आपके परसन अपने दिल की सुनने की कोशिश कर रहे हैं आपके परसन इस समय फिलाल ये नज़र आ रहा है जैसे कि वो कहना चाहते हैं कि मेरी लाइफ में लॉट आओ बापिस या मुझे एक चांस दे दो बापिस लॉटने का तो या मैं आना चाहता हूँ आ तुम्हारे पास में तो वो चीज़े मुझे यहां पर नज़र आ रही है कि फैमली की वज़े से रिष्टा जैसे कि सेपरेट हुआ है या इनकी लाइफ में कोई another family member हो सकता है जिसकी वज़े से रिष्टा सेपरेट हुआ है तो influence तो family का ही है ठीक है as a family यहां पर third party निकल के आई है मुझे ऐसा है यहां पर feel होता है कि या तो यह already a married person हो सकते है आपके person जिन से आप deal कर रहे हो या मतलब आप दोनों married हो सकते हो यह भी हो सकता है यह situation यह बन सकती है और दूसी चीज़े कि आप अपने person से शादी करना चाहते है लेकिन family नहीं चाहते है कि आप उनसे शादी करो या आप दोनों का घर बसे वो नहीं चाहते है आपको accept करना अपनी life में लेके आना अपने परिवार में लेके आना और आपके person चाहते हैं जबकि ऐसा वो उनको convince नहीं कर पा रहे है ऐसा भी है आपे नजार आ रहा है आपके person तो चाहते हैं आपके साथ में अपना reunion करना या आपके साथ में जुड़ना आपके साथ में अपनी life को जैसे की span करना ठीक है कोई action लेना चाहते हैं लेकिन action वो नके complete नहीं हो पा रहे है क्योंकि tough situation है family बहुत rudy वादी है या फिर old tradition को follow करने वाली है वो नए विचारधारों में नहीं ढलती है या फिर अपने status से नीचे नहीं जाना चाहती है तो कुछ चीज़े यहां पर मुझे ऐसी यहां पर नजर आ रहे है ऐसा भी लग रहा वीवर जैसे कि आपके person present time में इस connection पर work करना चाहा रहे है कर भी रहे है ठीक है जैसे कि परिवार से या तो बात कर रहे है यह उनके mother, father उनके अपने लोग, उनके family के members यहां पर यह हैं और वो उनको समझाने का काम कर रहे है कि मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ या करती हूँ मैं उसके बिना नहीं रह सकता हूँ मुझे भी उस person का साथ चाहिए उनसे मैं शादी करना चाहाता हूँ लेकिन जैसे कि complete deny बार बार हो रहा है किसी वज़े से जैसे कि कोई जिद पर अड़ जाना जिद नज़र आ रहे है किसी कि मैं बोल सकता मैंने बोला और अभी यह नोग नहीं समझ रहे है तो अभी इनको समझाने से कोई फाइदा नहीं है अभी जैसे कि आगे बढ़ते हैं थोड़ा बाद में इन चीज़ों पर रेटन बैक करेंगे तो वो चीज़े मुझे आपे नज़र आ रही है और आपके परसंद काफी टेंशन में आ चुके हैं तो यह चीज़े मुझे हैं आपे नज़र आ रही है जैसे कि वो आपसे इस समय फिलाल तो आपी के बारे में सोच रहे हैं और आपी के बारे में सोच सोच से तरह रहा है किस तरह से आपसे रिष्टा बनाया जाए या फिर किस तरह से रिष्टा मजबूत किया जाए ठीक है तो वो चीज़े मुझे आपे नज़र आ रही है 10, 3 के एनरजी काफी प्रॉमिनेंट है 10, 10 नमबर अगर आपको नज़र आ रहा है चू नमबर आपको नज़र आ रहा है तो यह रिडिंग कही न कहीं आपको बताती है कि यह नमबर आपसे कही न कहीं बहुत बहुत कनेक्टेड है यह नमबर फाइफ नमबर आपसे कनेक्टेड है वो यह आपे नज़र आ रहा है ठीक है तो connection तो यहाँ पे viewers है आप दूनों के बीच में जो represent करता है और आपके person खुश भी नहीं है इस connection को के 10 of sword, 5 of sword mirror कर रहे हैं दूसरे को अगर देखा जाए उनकी tension को बढ़ाने वाला काम हो रहा है इन दिनों इनकी life में tension पहले कम थी अब और बढ़ चुकी है यह जितना आपके करीब आने की कोशिश करते हैं उतना इनको दूर कर दिया जाता है ठीक है तो वो यहाँ पे नजर आ रहा है page of sword के energy आपे है the chariot and lovers की energy है तो मैंने बोला जैसे कि यहाँ पे spiritual journey चल रही है आपके person की awakening चल रही है ठीक है आपके person समझ रही है इस connection की value को भी वो इस journey में viewers आपकी तरह बढ़ना चाहते हैं lovers की energy हाँ पे है जैसे कि वो आपसे प्यार बहुत कर रहे हैं आपके person फिलाल तो यही नजर आ रहा है कि अगर आपके person ने शुरुआती टाइम में अगर आपसे जूट भी बोला है चीजे छुपाई है या फिर किसी और के साथ में connection में भी गए हो सकते है या फिर आपके person जैसे की फिलाल मुझे ऐसे लग रहा है जैसे कि वो आपको कुछ कहना चाहते हैं आपसे मिलके कोई बात करना चाहते हैं आपके लिए जैसे कोई स्टांड लेना चाहते हैं कुछ करना चाहते हैं ताकि वो इस connection में success को हासल कर सके ठीक है इस तरह से मुझे या पे नज़रा रही है और मदर इशू फिर से मेरे पास है तो आप दोनों की रिलेशन्शिप में कोई भी वोमें हो सकती है जो आपके परसन को नहीं चाहती है कि आपके परसन आप से मिले या आप से बात करें तो यहाँ पे किसी भी तरह से आप देखो तो यहाँ पे प्रॉमिननट है एनरजी मदर इशू है एक फिमेल इशू है तो आगर देखा जाए विवर्ज तो आजकल की रीडिंग में father issue बहुत काम निकल के आ रहे हैं mother issue जादा निकल के आ रहे हैं तो mother जादे ही मतलब इस समय aggressive चल रही है अगर देखा जाए तो या female जादा aggressive चल रही है जो आपके person को पिर भी विवर्स जिससे आपके परसन का अगर कनेक्शन चला भी है तो वह भी एक फिमेल हो सकती है जिसकी वज़ए से आपके परसन या तो उन से बहुत ज़ादा डरते हैं ठीक है ताकि वह आपसे बात ना कर सके वह इतना ज़ादा इनके ओपर रूल करती है कि आपके पास मैं आने से रोकती है आपके परसन को आपके परसन आपके पास मैं आना चाहते हैं वो आपसे मिलना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपको एकसेप्ट करना चाहते हैं, आपके साथ में भी लाइफ को जीना चाहते हैं, क्योंकि ओपनिंग है, आपकी तरफ से तो चीज़े ओपन हैं, वैलकम किया जा रहा है, पर आपके परसनी जैसे कि कदम नहीं ब अगर आप समझ सकते हो तो बहुत रूलिंग पार्टनर है जो इनको डरा के रखता है कोई भी कदम उठाते हुए आपके परसन आपके लिए डरते हैं उनको ऐसा लगता है कि अगर मैंने कोई कदम उठाया तो यह मेरे साथ पता नहीं क्या करेगी ठीक है तो यहां पर यह आपके सागर में डूब हैं क्योंकि आपके साथ में आपके परसन नहीं है दुख उनको बहुत जादा है आपसे मिलना चाहते हैं चोरी छुपे भी मिलना चाहते हैं मुझे ऐसा लग रहा है कि कभी-कभी आपके परसन उनसे छुपके भी आपसे बात करते हैं मिलते हैं ठी कि लिए कुछ ना कुछ है यहां पर यहां पर आपके साथ में कनेक्शन क्रियेट करना और बात भी करते हैं छुपके बात करते हैं उनसे ठीक है बाहर निकल के बात करना यहां लेकिन वह पकड़ी लेती है मुझे ऐसा नजर आ रहा है कि वह पकड़ती है और जब पकड़ती ह जैसे कि एक divine, जैसे कि soul की पुकार है, कि इश्वर इनके लिए कुछ करे ऐसा, जिसे ये अपने प्यार से connect हो सके, उनसे मिल सके, फिर से मेरे पास वही energy है, अगर देखा जाए, कि हो सकता आपके person already किसी के साथ में connection में हो, और वो आपको मिलना चाहते हैं, बात करना चाहते ह पर वो जो person है न वही गुस्षय का बड़ा तेज है, या तेज दिखाते हैं, और वो इस तरह का nature रखते हैं आपके person के life में, कि वो बस watch करते हैं हर वक्त, कि क्या activity हो रही है, किस तरह से बात हो रही है, क्या कर रही है, क्या ना कर रहा है, तो ये सब चीजा watch out कि जाती है आपके person जैसे prayer कर रहे है divine से कि divine please कुछ ऐसा कर दो जिससे मैं अपने person से मिल सकूँ उसके साथ मैं connection बना सकूँ उसका हो सकूँ या उसको अपना बना सकूँ ठीक है तो वो उनकी तरफ से delay हो रही है कदम बढ़ाने में आपकी तरफ से तो opening है यहां पर वो clear नजर आ रही है वोके वीवर्स तो यह reading थी आपके लिए आई हो आपके साथ में reading राजनेट की होगी अगर वीवर्स की है तो प्लीज एक लाइक कर लीजे चैनल सब्सक्राइब कर लीजे विलते ही वीवर्स नेक्स रीडिंग में तिल दन तेक रिवसाल काथ ब्लस्य गवाई थैंक यह वर वचिंग गवाई